जय हिंद दोस्तों, A2b2 study की यूट्यूब चैनल पर मैं रंजीत केसरी आप सभी का एक बार फिर से हार्दिक स्वागत करता हूं। दोस्तों आज हम केमिस्ट्री के एक बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट चैप्टर को कवर करने वाले हैं। आज की जो चैप्टर है उसका नाम है Radioactivity, यानी कि Radioactivity. ये क्लास ग्रुप E1 और ग्रुप E2 D pharmacy के दोनों ग्रुप के बच्चों के लिए होने वाली है। तो चलिए आज की क्लास को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों क्लास स्टार्ट करने से पहले अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि यहाँ पर आपको डी फार्मेसी का फुल प्रिपरेशन कराया जा रहा है फ्री ऑफ कॉस्ट। इसके अलावा अगर आपने अभी तक हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन नहीं किया है तो लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहाँ पर क्लिक करके आप टेलीग्राम पर जरूर ज्वाइन कर लें। वहाँ पर आपको डेली फ्री क्विजेज कराए जाते हैं, टेस्ट क्विज कराए जाते हैं।
Radioactivity में सबसे पहले हम इसके परिचय को देख लेते हैं कि Radioactivity है क्या। तो दोस्तों वे तत्व जो प्रकृति में, वे सभी तत्व जो कि प्रकृति में स्वतः विघटित रहते हैं वे सभी तत्व रेडियो एक्टिव तत्व कहलाते हैं। इनसे निकलने वाली किरणें रेडियो एक्टिव किरणें कहलाती हैं तथा इनका यह गुण Radioactivity कहलाता है। दोस्तों ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। Radioactivity इस चैप्टर से अधिक से अधिक से अधिक मात्रा में एग्जाम में प्रश्न पूछे जाते हैं। तो सभी ज्ञात तत्वों के समस्थानिक जिनका कि परमाणु क्रमांक तिरासी से ज़्यादा होता है वे सभी तत्व रेडियो एक्टिव तत्व कहलाते हैं। Radioactivity की खोज फ्रांस के भौतिक शास्त्री, दोस्तों ये बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि Radioactivity की खोज किसने की थी। तो Radioactivity की खोज फ्रांस के भौतिक शास्त्री हेनरी इरविन नाम के व्यक्ति ने की थी, जो कि अठारह सौ छियानवे यानी 1896 में इसकी खोज की, की गई थी। अब दोस्तों बात कर लेते हैं रेडियो एक्टिव किरणों के प्रकार, क्योंकि रेडियो एक्टिव किरणें होती हैं उनके तीन प्रकार की होती हैं, अल्फा, बीटा और गामा। इनके नाम आपने सुने होंगे। सबसे पहले हम बात कर लेते हैं अल्फा कण की। अल्फा पार्टिकल जो दोस्तों होती हैं, अल्फा कण हीलियम परमाणु के नाभिक होते हैं तथा प्रत्येक में दो प्रोटॉन, दो न्यूट्रॉन तथा दो इकाई धनात्मक आवेश होता है। दोस्तों अल्फा कण जो होता है ये धनावेशित कण होता है, ये भी आपको याद रखना है। ये प्रबल चुंबकीय तथा विद्युत क्षेत्र में ऋण प्लेट की ओर विक्षेपित होने वाली किरणें होती हैं। इसे हीलियम तथा टू फोर अल्फा संकेत द्वारा प्रदर्शित किया जाता है। दोस्तों अल्फा किरण को ये और ये दोनों तरीके से इसको हम व्यक्त करने का यूज करते हैं। दोस्तों अगला हमारे पास एक चार्ट है जो कि अल्फा, बीटा और गामा तीनों किरणों को एक तुलनात्मक रूप से अलग-अलग गुणों के आधार पे बांटा गया है इसमें है, जिनमें आप देख सकते हैं प्रकृति के आधार पर अल्फा किरणों को हीलियम यानी कि इस प्रकार डिनोट किया जाता है। बीटा किरणों को यहाँ पे आप देख सकते हैं ये ऋणावेशित किरणें होती हैं, जो जबकि आप जानते होंगे गामा किरणें जो होती हैं ये आवेश रहित होती हैं, यानी इनका जो इस पर भार होता है वो शून्य होता है और इसे फोटान इनके अंदर आ जाएगा। अगर आगे देखेंगे आप तो आवेश, द्रव्यमान, संगठन, स्रोत, वेग, ऊर्जा, भेदन शक्ति, गैसों को आयनित करने की क्षमता, चुंबकीय तथा विद्युतीय क्षेत्र में विक्षेपण, जे यानी कि जिंक सल्फाइड और फोटोग्राफी प्लेट पर इन किरणों का अलग अलग क्या प्रभाव पड़ता है। इसके अलावा जैविक पदार्थों पर भी इन तीनों किरणों का क्या इफेक्ट पड़ता है, यानी क्या प्रभाव पड़ता है। इसके अलावा ही दोस्तों मानव जीवन पर यानी कि आप जानते होंगे कि अल्फा, बीटा और गामा इन किरणों का यूज करके एक्सरे मशीनों में भी इसका यूज किया जाता है। यहाँ पर एक्स किरणें का यूज किया जाता है। तो इन तुलनात्मक अध्ययनों के लिए ये जो चार्ट है, इन चार्ट का आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, इसका आप डिटेल में अध्ययन कर लीजिएगा। इससे आपके प्रत्येक प्रश्न बनने के लिए बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट है। इनके आंकड़े जो है ये आपको एग्जाम में पूछे जाते हैं, तो इन्हें आप बिल्कुल अच्छे से याद कर लीजिएगा, इसका आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। अब हम चलते हैं आगे। दोस्तों अब हम देख लेते हैं अल्फा व बीटा किरणों की उत्पत्ति कैसे की गई थी। दोस्तों अल्फा किरण के उत्सर्जन से परमाणु क्रमांक में दो इकाई की तथा द्रव्यमान संख्या में चार इकाई की कमी होती है। दोस्तों इस पर आपके न्यूमेरिकल बेस्ड क्वेश्चन भी बनते हैं। जैसे यहाँ पे आप देख सकते हैं पोलोनियम का जो परमाणु क्रमांक है वो चौरासी है, वही उसका जो परमाणु भार है वो दो सौ पंद्रह है। इसमें से एक अल्फा कण आपका निकल जाता है तो आपका क्या हो जाता है, ये आपका पीबी यानी कि लेड बन जाता है, जो कि इसके आप देखेंगे परमाणु क्रमांक में दो की कमी हो गई है। वहीं इसका जो परमाणु भार है इसमें चार की यानी चार इलेक्ट्रॉन की कमी हो जाती है। तो दोस्तों इस प्रकार आप समझ सकते हैं कि अगर किसी भी परमाणु से एक अल्फा कण निकल जाता है तो उसके परमाणु क्रमांक में दो की, वहीं उसके परमाणु भार में चार की कमी हो जाती है। दोस्तों इस पर आपको न्यूमेरिकल बेस्ड क्वेश्चन एग्जाम में देखने को मिलेगा। अगर आप इसे समझ जाएंगे तो आप इससे आने वाले कोई भी प्रश्नों को चुटकियों में सॉल्व कर पाएंगे। उसी प्रकार बीटा कण जो है, एक कण बीटा के उत्सर्जन से द्रव्यमान संख्या में जो कोई परिवर्तन नहीं होता है, परंतु परमाणु क्रमांक एक इकाई बढ़ जाता है। दोस्तों अल्फा कण के अकॉर्डिंग बीटा कण में केवल परमाणु क्रमांक में ही इसके अंतर आता है। यहाँ की आप देख सकते हैं यहाँ पे बिस्मथ आपकी धातु ही है जिसमें तिरासी इसका परमाणु क्रमांक है, वही उसका जो भार है वो परमाणु भार दो सौ तेरह है। दोस्तों इसमें जब एक आपका बीटा कण निकल जाता है यानी अलग होता है तो इसके परमाणु भार में तो कोई इफेक्ट नहीं पड़ता है, क्योंकि यहाँ पे दो सौ तेरह, दो सौ तेरह दोनों बराबर होते हैं, पर इसके जो परमाणु क्रमांक होता है इसमें आपका एक की कमी हो जाती है, क्योंकि यहाँ पे तिरासी से यहाँ पे चौरासी होता है, सॉरी एक की वृद्धि हो जाती है। दोस्तों यहाँ पे आपने देखा होगा परमाणु क्रमांक एक इकाई बढ़ जाता है। इसे आप ध्यान दीजिएगा, परमाणु क्रमांक में एक की वृद्धि हो जाती है यदि अगर आपके परमाणु से एक अल्फा कण निकल जाता है यानी अलग होता है।
दोस्तों I think आप समझ गए होंगे। और इस पर आपको हम न्यूमेरिकल बेस्ड क्वेश्चन भी करा देंगे, जिससे आपके इसके डाउट्स भी क्लियर हो जाएंगे। अब चलते हैं हम आगे। दोस्तों अगला हमारा है समूह विस्थापन का नियम। दोस्तों सन 1931 ईस्वी में यानी 1931 में सोडी और फयांस नाम के दो वैज्ञानिक थे जिन्होंने अल्फा तथा बीटा कण उत्सर्जन प्रभाव को प्रदर्शित करने के लिए समूह विस्थापन नियम प्रदान किया था। दोस्तों समूह उसी को ही समूह विस्थापन नियम के नाम से जाना जाता है। इसे हम थोड़ा छोटा कर लेते हैं। दोस्तों अल्फा तथा बीटा कण उत्सर्जित प्रभाव को प्रदर्शित करने के लिए समूह विस्थापन नियम का प्रतिपादन किया था। इस नियम के अनुसार एक अल्फा कण के उत्सर्जन से नए तत्व का आवर्त सारणी में स्थान मूल परमाणु से दो स्थान बाईं ओर तथा एक बीटा कण के उत्सर्जन से नए तत्व का स्थान एक स्थान दाईं ओर व्यवस्थित हो जाता है। तो ये भी आपको याद करना होगा। दोस्तों नेक्स्ट टॉपिक हमारा है अर्ध आयु। दोस्तों मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, इससे आते हैं। और अगर आप Radioactivity यानी कि Radioactivity पढ़ रहे हैं तो अर्ध आयु आपको जानना जरूरी होता है, क्योंकि अर्ध आयु से एग्जाम में निश्चित रूप से एक से दो प्रश्न पूछे ही पूछे जाते हैं और आपको इनका फार्मूला अगर याद होगा तो आप इसे चुटकियों में सॉल्व कर पाएंगे। एक रेडियो एक्टिव पदार्थ के किसी नमूने की आधी मात्रा विघटित होने में जो समय लगता है उसे पदार्थ की अर्ध आयु कहते हैं। यानी कि अगर आप अर्ध आयु को टी हाफ से डिनोट करें तो T half equal to zero point six nine three two, इसका वैल्यू आपको याद करना होगा, और बाई के। दोस्तों के की मात्रा जो है ये आपको यहाँ पे एग्जाम यानी कि आपके जो न्यूमेरिकल बेस्ड क्वेश्चन होंगे उसमें आपको दिया होगा, जो कि के जो है यहाँ पे विघटन स्थिरांक कहलाता है। रेडियो रेडियो एक्टिव पदार्थ का औसत आयु जो होती है वो लैम्डा से डिनोट करते हैं। Lambda equal to one by K होता है इसकी औसत आयु। दोस्तों lambda equal to T half by zero point six nine three two equal to one point four four into T half, जहाँ पे टी हाफ मैंने आपको बता दिया है जो कि पदार्थ की अर्ध आयु होती है। दोस्तों अगला हमारा है नाभिकीय विखंडन। सन उन्नीस सौ अड़तीस ईस्वी में आटो हान तथा फ्रिट्स स्ट्रासमैन नाम के दो वैज्ञानिक थे 1938 में, जिन्होंने ज्ञात किया था कि जब यूरेनियम 235 पर मंद गति से न्यूट्रॉनों की बौछार की जाती है तो यूरेनियम 235 का भारी नाभिक मध्यम द्रव्यमान के दो खंडों में विभक्त हो जाता है और इसके साथ बहुत अधिक मात्रा में ऊर्जा उत्सर्जन होती है। इस नाभिकीय प्रक्रिया को नाभिकीय विखंडन कहते हैं। दोस्तों नाभिकीय विखंडन जो है ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। अतः वह प्रक्रिया जिसमें एक भारी नाभिक दो छोटे नाभिकों में टूट जाता है तथा अपार ऊर्जा उत्पन्न करता है, नाभिकीय विखंडन कहलाता है। दोस्तों आप समझ गए होंगे, जैसे कि कोई दो बड़ी परमाणुओं का आपस में टकराना और उससे टकराने के बाद बहुत ही अधिक मात्रा में ऊर्जा का उत्पादन होना, यही आपका नाभिकीय विखंडन की क्रिया कहलाती है। आपको एग्जाम में आपको ये जो डेफिनेशन है ये आपको पूछे जाने का अनुमान है, क्योंकि पिछले एग्जामों में डेफिनेशन इसका वन लाइनर या टू लाइनर में पूछा गया है।
अब दोस्तों बात कर लेते हैं कि नाभिकीय विखंडन का यूज कहाँ होता है। तो दोस्तों नाभिकीय विखंडन की जो प्रक्रिया होती है इसका यूज हम परमाणु बम की इसी सिद्धांत पर कार्य करते हैं। इसके अलावा न्यूक्लियर रिएक्टर जो होता है एक विशेष प्रकार की भट्टी होती है जिसमें यूरेनियम 235 का नियंत्रण नाभिकीय विखंडन कराया जाता है। रिएक्टरों में कैडमियम की छड़ें न्यूट्रॉन अवशोषक का कार्य करती हैं। इन छड़ों को नियंत्रक छड़ कहते हैं। भारी जल तथा ग्रेफाइट का कार्य न्यूट्रॉनों की गति को मंद करना अर्थात ग्रेफाइट मंदक का कार्य करने से यूरेनियम 235 ईंधन का कार्य करता है। दोस्तों यूरेनियम 235 जो मैं बोल रहा हूँ, ये 235 जो है इसके परमाणु भार को प्रदर्शित करता है, इसलिए इसे यूरेनियम 235 के नाम से ही जाना जाता है। अगर आपने जहाँ जहाँ कहीं भी यूरेनियम दिखा हुआ देखा होगा वो कुछ इसी प्रकार आपने लिखा हुआ देखा होगा। दोस्तों नाभिकीय विखंडन के बाद हम बात कर लेते हैं नाभिकीय संलयन की प्रक्रिया। दोस्तों आइए जान लेते हैं, नाभिकीय संलयन वह प्रक्रिया है जिसमें दो हल्के नाभिक संयोजित होकर एक भारी नाभिक का निर्माण करते हैं तथा अत्यधिक मात्रा में ऊर्जा उत्पादन करते हैं, क्योंकि उत्पादन का कुल भार अभिकारक के कुल भार से कम होता है। जैसे आप देख सकते हैं यहाँ पे दो हाइड्रोजन के परमाणु हैं, वहीं अगर इसमें दो परमाणु और जुड़ जाते हैं तो ये आपका दो हाइड्रोजन परमाणु में प्लस यहाँ पे फोर हो जाता है और आपकी अधिक मात्रा में ऊर्जा का भी उत्पादन होता है। दोस्तों ऊर्जा का उत्पादन दोनों ही प्रक्रिया में होती है, चाहे वो नाभिकीय संलयन हो या फिर नाभिकीय विखंडन की प्रक्रिया हो। हाइड्रोजन बम नाभिकीय संलयन के आधार पर ही आधारित होता है, यानी कार्य करता है। उसी प्रकार रेडियो कार्बन काल कार्बनिक मूल की जो पुरातत्व वस्तुओं की आयु ज्ञात की जाती है उनमें भी हम इसी प्रक्रिया का यूज करते हैं, यानी नाभिकीय संलयन की प्रक्रिया का यूज करते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं ये फार्मूला है जिससे हम किसी भी जीवाश्म धातुओं की या फिर वस्तुओं की आयु को ज्ञात करने में इस सूत्र का यूज करते हैं। यहाँ पर n equal to N zero one by two power n, जहाँ पर आप देखेंगे तो n जो है, n दोस्तों ये कुल समय बाई अर्ध आयु काल का ये फार्मूला है। वही सौर ऊर्जा का स्रोत जो होता है, मैंने आपको अभी ऊपर बताया था कि ये नाभिकीय संलयन की क्रिया पर ही आधारित होता है। दोस्तों एक समीकरण आपने बहुत बार पढ़ा होगा, अपने इंटरमीडिएट के क्लास में भी पढ़ा होगा कि आइंस्टीन का समीकरण, जिसे E equal to M C square से हर कोई अच्छे से जानता होगा। जब किसी तत्व के नाभिक का निर्माण अनेक प्रोटॉनों व न्यूट्रॉनों से मिलकर होता है तब उसमें से कुछ द्रव्यमान नष्ट हो जाता है जो ऊर्जा के रूप में उत्सर्जित होता है। इसे बंधन ऊर्जा के रूप नाम से जाना जाता है। यह ऊर्जा आइंस्टीन समीकरण equal to M C square के अनुसार ज्ञात की जाती है या फिर मुक्त होती है। दोस्तों E equal to M C square ये फार्मूला अगर ज्ञात करना होगा, अगर आपको यहाँ पे किलोग्राम में वैल्यू दिया हुआ है तो अगर आप इसे प्रकाश की चाल यानी कि जो सी यहाँ पे है ये प्रकाश की चाल होती है three into ten power eight, इसे आपको याद करना होगा। कभी कभी एग्जाम में आपको प्रकाश की चाल पूछा जाता है और पिछले एग्जाम में पूछा भी गया हुआ है। तो दोस्तों इसके बाद अगर आप इसे सॉल्व करेंगे तो आपकी ये वैल्यू आएगी, यहाँ पे आप देख सकते हैं। और यदि परमाणु द्रव्यमान की इकाई ए एम यू में हो तो द्रव्यमान क्षति हो तो नाभिक की वर्धन ऊर्जा जो होगी वो 931 मिली वोल्ट होगी, जो कि द्रव्यमान के गुणनफल के बराबर होता है। दोस्तों एक वैल्यू आपको ये नोट कर लीजिएगा, एक ए एम यू जो होता है वो आपका 931 मिली वोल्ट के बराबर होता है। प्रति न्यूक्लियन बंधन ऊर्जा ज्ञात करने के लिए कुल बंधित ऊर्जा में अगर आप कुल न्यूट्रॉनों न्यूक्लियनों की संख्या से डिवाइड कर देते हैं तो आपकी न्यूक्लियन की जो बंधन ऊर्जा होती है वो आप ज्ञात कर सकते हैं। अब दोस्तों बात कर लेते हैं संकुलन गुणांक क्या होता है। तो दोस्तों ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, पर संकुलन गुणांक का आपको फार्मूला याद होना चाहिए। अगर आपको एग्जाम में न्यूमेरिकल बेस्ड क्वेश्चन में पूछ लेता है कि संकुलन गुणांक ज्ञात करना है तो आपको द्रव्यमान की जो क्षति होगी वो दिया होगा और इसके बाद द्रव्यमान की संख्या आपको दिया होगा, आपको ये फार्मूला याद करना है। और अगर दोस्तों इसमें आपको द्रव्यमान संख्या और समस्थानिक के द्रव्यमान और द्रव्यमान संख्या दिया हुआ हो तो आप इस फार्मूले का यूज़ करेंगे उससे सॉल्व करने के लिए। दोस्तों सी फोर्टीन जो है यानी चौदह जो है ये समस्थानिक का उपयोग हम अजीवी कार्बनिक वस्तुओं की आयु ज्ञात करने के लिए किया जाता है। सी ट्वेंटी सी फोर्टीन का यूज हम किसी भी जीवाश्म धातु या वस्तु की आयु ज्ञात करने के लिए कार्बन फोर्टीन का यूज करते हैं, ये आपको पता होगा। तो दोस्तों काफ़ी कम समय में हमने आपको पूरा वीडियो में जितना भी इसका चैप्टर में इतने भी प्रश्न बने बन जाते हैं वे सभी प्रश्न मैंने आपको इस छोटे सी वीडियो में कवर कर दिया है। इस वीडियो के बाहर से आपके कोई भी प्रश्न नहीं बनेंगे, इसकी मैं गारंटी लेता हूं, क्योंकि ये जो मैं आपको मटेरियल दे रहा हूं ये सिलेबस के अकॉर्डिंग ही है और ये अरिहंत प्रकाशन की बुक से ही ली गई है। तो दोस्तों I think आपके जितने भी इस चैप्टर से डाउट्स होंगे वो सभी क्लियर हो गए होंगे।
तो चलिए अब इस चैप्टर से जितने भी मोस्ट इंपॉर्टेंट ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन बनते हैं, जितने भी न्यूमेरिकल बेस्ड क्वेश्चन बनते हैं, उनको भी सॉल्व कर लेते हैं, जो कि प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर में पूछे गए हुए हैं और आने वाले आपके 2024 के एग्जाम के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाले हैं।
क्वेश्चन आपके मोबाइल स्क्रीन पर आ चुका है। पूछा गया है कि डाल्टन के परमाणुवाद के अनुसार वह सूक्ष्मतम कण जो स्वतंत्र अवस्था में रह सकता है वो क्या कहलाता है। देखिए डाल्टन महोदय ने पूछा है कि परमाणु, उनका एक सिद्धांत था, डाल्टन महोदय ने एक सिद्धांत दिया था परमाणुवाद का सिद्धांत, ठीक है। वह सूक्ष्मतम कण जो स्वतंत्र अवस्था में रह सकता है तो वो क्या कहलाता है, ये पूछता है डाल्टन का परमाणुवाद का सिद्धांत, ठीक है। तो डाल्टन के परमाणुवाद के नियम के अनुसार वह सूक्ष्मतम कण जो कि स्वतंत्र अवस्था में रह सकता है तो वो है आपका परमाणु। क्या है? परमाणु, यानी सबसे सूक्ष्मतम कण जो है आपका वो परमाणु है। और बहुत सारे जो परमाणु होते हैं वो मिल करके आपके एक अणु का निर्माण करते हैं, ठीक है। और यहाँ पर बी ऑप्शन जो आप दे रहे हैं ये आपका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। पूछा गया है कि मुलकिन मुलिकन का तेल की बूंद वाले प्रयोग का मान बताता है, क्या बताता है? मुलिकन नाम के वैज्ञानिक थे, इन्होंने एक तेल की बूंद वाला प्रयोग किया था, तो इनका प्रयोग जो है वो किसके मान को बताता है? तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो आपका होगा ऑप्शन नंबर ए, यानी कि इलेक्ट्रॉन। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है, इलेक्ट्रॉन का आपेक्षिक द्रव्यमान क्या है? तो देखिए इलेक्ट्रॉन का जो आपेक्षिक द्रव्यमान है पूछा गया है, तो वो होगा आपका वन बाई अठारह सौ सैंतीस। ठीक है, यहाँ पर ऑप्शन नंबर ए जो है वो आपका इलेक्ट्रॉन का आपेक्षिक द्रव्यमान होता है। नेक्स्ट प्रश्न आपसे पूछा गया है कि एनोड कीड़े हैं, कैसी कीड़े हैं? एनोड जो है वो किस प्रकार के कीड़े हैं? क्या एनोड जो है वो ऋणायन ऋणायनों की धारा प्रवाहित होती है इनमें है, धनावेशित कणों की धारा होती है, या फिर आप कह सकते हैं कि ऋणावेशित कीड़े हैं, धनावेशित कीड़े हैं, विद्युत चुंबकीय तरंगे हैं, या फिर इलेक्ट्रॉनों की धारा। तो देखिए एनोड जो है वो एक प्रकार की धन कीड़े हैं। क्या है? धन कीड़े या फिर धनावेशित कीड़े हैं। ये सब चीज़ें हमने आपको थ्योरी क्लास में बहुत ही डिटेल में बहुत ही अच्छे से समझा रखा है, तो आप उन क्लासेस को देख सकते हैं। नेक्स्ट प्रश्न आपसे पूछा गया निम्न में से कौन सा मिलान सत्य है? तो द्रव्यमान स्पेक्ट्रोग्राफ का जो खोज है वो चैडविक ने किया था। बी पूछा गया है कि परमाणु क्रमांक का खोज मोजले ने किया था। न्यूट् यहाँ पे ये टाइपिंग मिस्टेक है। इलेक्ट्रॉन की आवेश की माप एंगस्ट्रॉम में होती है। तो देखिए यहाँ पे जो बिल्कुल सही उत्तर है वो है आपका परमाणु क्रमांक जो है, ये सिद्धांत जो है वो मोजले के द्वारा ही दिया गया था। तो बी ऑप्शन यहाँ पे बिल्कुल करेक्ट उत्तर जाएगा। यहाँ पर एक क्वेश्चन और बनता है कि आधुनिक जो आवर्त सारणी जो बनाई गई है उसका सिद्धांत क्या है? तो वो परमाणु क्रमांक के आधार पर ही बनाया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, न्यूट्रॉन किसे छोड़कर सभी परमाणुओं में उपस्थित होते हैं? तो देखिए यहाँ पर हाइड्रोजन जो है इसको छोड़ करके न्यूट्रॉन सभी परमाणुओं में उपस्थित होते हैं। यहाँ पर सी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसी तत्व का परमाणु भार जो है वो 19 है, परमाणु के द्वितीय कक्ष में 7 इलेक्ट्रॉन है, ना ही नाभिक में प्रोटॉनों की संख्या क्या होगी, आपको ये बताना है। देखिए इस क्वेश्चन के लिए मैं आपको बहुत ही एक ईजी वे बताने वाला हूँ, जिसको अगर आप समझ गए तो आपको क्वेश्चन बिल्कुल भी याद नहीं करना होगा, कोई भी रटने की आवश्यकता नहीं पड़ने वाली है। जैसे आपसे पूछा जाए कि बताइए ऑक्सीजन जो है इसका परमाणु क्रमांक क्या होता है या फिर इसका परमाणु भार कितना होता है, तो आप कभी काउंट करने लगेंगे। देखिए सबसे पहली बात ये हुई कि आपको कम से कम कम से कम तीस तत्वों के सीक्वेंस वाइज स्टार्टिंग से hydrogen, helium, lithium, beryllium, boron, carbon, nitrogen, oxygen, fluorine, neon, ठीक है, करीब तीस तत्वों के नाम जो है आपको याद होना ही चाहिए। नहीं याद है तो याद कर लीजिए, क्योंकि इसके बिना आपका कुछ भी नहीं हो सकता है। ठीक है, अब यहाँ पे आते हैं मुद्दे पर। अगर आपसे पूछा जाए कि ऑक्सीजन का परमाणु भार कितना है या फिर परमाणु क्रमांक कितना है, तो क्या आप बता पाएंगे? आप काउंट करेंगे। क्या करेंगे count? Count hydrogen, helium, lithium, beryllium, boron, carbon, nitrogen, oxygen. जब इस प्रकार आप काउंट करते हैं तो आप देखते हैं ऑक्सीजन जो है वो आठवें नंबर पर आता है। ऑक्सीजन जो है वो आठवें नंबर पर आता है, यानी आठ जो है वो इसका परमाणु क्रमांक हो गया। और आप जानते हैं कि परमाणु क्रमांक जो भी है वो किसी भी तत्व के नीचे लिखा जाता है, और जो ये जगह हो गया ना, ये जो जगह हो गया यहाँ पर परमाणु भार को लिखा जाता है। तो आप ये भी जानते होंगे बहुत ही अच्छे से, नहीं जानते तो जान जाइए, किसी भी तत्व का जो परमाणु क्रमांक है उसका जस्ट डबल अगर आप कर दें तो उसी के लगभग इसका जो है परमाणु भार होता है। यानी आठ अगर इसका ऑक्सीजन का परमाणु क्रमांक है, इसका परमाणु भार जो होगा वो सिक्सटीन होगा। हाँ, हालांकि ये सिक्सटीन पॉइंट समथिंग होता है, लेकिन इसको इक्वल मान के चलते हैं, सिक्सटीन ले लेते हैं।
अगर कार्बन की बात कर ली जाए तो अगर कार्बन जो है hydrogen, helium, lithium, barium, boron, carbon, इस प्रकार से आप काउंट करना होगा अगर आपको याद नहीं है तो, ठीक है। तो सी अब, अब कार्बन के लिए कार्बन छः परमाणु क्रमांक होता है, यानी इसका परमाणु भार कितना हुआ, आप कहेंगे सर बारह होता है। तो इस प्रकार आप इसके याद भी कर सकते हैं, अगर आपको क्रमांक याद है तो ये निकाल सकते हैं वैल्यू, ये वैल्यू याद है तो ये वैल्यू आप काउंट कर सकते हैं, निकाल सकते हैं, ज्ञात कर सकते हैं। अब देखिए इस क्वेश्चन की बात करें तो इसका जो दिया गया है परमाणु भार तत्व क्या है हमें नहीं दिया गया है, यहाँ पे 19 दिया गया है। तो 19 दिया गया है तो इसका जो परमाणु क्रमांक होगा वो कितना हो सकता है, आप कहेंगे सर 9 हो सकता है, क्योंकि 9 का दुना करेंगे तो 18 हो जाएगा। लेकिन यहाँ पे 19 दिया गया है, अगर 9 इसका परमाणु क्रमांक हुआ तो आप जानते हैं कि जो परमाणु क्रमांक होता है वही किसी भी तत्व के प्रोटॉनों की संख्या के बराबर होता है, यानी कि यहाँ पर बी ऑप्शन 9 जो है वो आपका बिल्कुल हंड्रेड परसेंट करेक्ट आंसर हो जाएगा। देखिए सेम उसी प्रकार का क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा एक किसी तत्व के परमाणु क्रमांक को सबसे सही निर्धारित करता है। तो मैंने बताया कि परमाणु क्रमांक जो होता है उसी की संख्या को प्रोटॉनों की संख्या के बराबर होता है, या फिर प्रोटॉनों संख्या आप कह सकते हैं। तो ए ऑप्शन यहाँ पे बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा। इस पर आपके न्यूमेरिकल बेस्ड क्वेश्चन भी बनते हैं, जैसे कि परमाणु क्रमांक यहाँ पे फार्मूला होता है प्रोटॉनों की संख्या बराबर परमाणु क्रमांक, ठीक है। और यहाँ पे आपके न्यूमेरिकल भी बनते हैं, तो जो कि हम आपको आगे जो है सॉल्व भी करा देंगे। अगला है ऋणावेशित परमाणु में प्रोटॉनों की संख्या क्या है। ऋण आवेशित कोई परमाणु है तो उसमें प्रोटॉन की संख्या क्या होगी, तो परमाणु में इलेक्ट्रॉनों की संख्या से कम होगी। यहाँ पर डी ऑप्शन आपका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। वो छः है, ऑक्सीजन का जो है वो आठ है। अब मान लीजिए परमाणु भार जो है कार्बन का जो है वो बारह है, ऑक्सीजन का भी बारह है। तो यहाँ पे आप देख रहे हैं कि दोनों के जो परमाणु भार है ना वो आपस में बराबर है। तो इस कंडीशन में इसे समभारिक कहा जाता है, यानी परमाणु भार जब दो तत्वों के बराबर होते हैं तो वो एक दूसरे के समभारिक कहलाते हैं। वही जब परमाणु क्रमांक जो है एक दूसरे के समान होते हैं तो उस कंडीशन में एक दूसरे को एक दूसरे का समस्थानिक कहा जाता है, परमाणु क्रमांक समान होने पर, ठीक है। तो यहाँ पर तो सी ऑप्शन आपका जो है बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न आपसे पूछा गया है कि ऑक्सीजन तथा ओ एटीन है, यहाँ पे ऑक्सीजन नहीं है, यहाँ पे ओ एटीन है तथा ऑक्सीजन के समस्थानिकों में इलेक्ट्रॉनों की संख्या कितनी होगी। इलेक्ट्रॉनों की संख्या आपसे यहाँ पे पूछी गई है। तो देखिए इलेक्ट्रॉनों की संख्या यानी कि आपके परमाणु क्रमांक की संख्या, या फिर आप कह सकते हैं प्रोटॉनों की संख्या। तो देखिए यहाँ पर ऑक्सीजन, यहाँ पे इसका परमाणु भार अठारह है, तो आप ये समझ सकते हैं क्योंकि यहाँ पे देखिए इसका परमाणु क्रमांक यहाँ पे जो होता है परमाणु क्रमांक लिखते हैं, परमाणु क्रमांक तो इसमें दिया नहीं है, लेकिन नॉर्मली जो ऑक्सीजन आपका होता है इसका परमाणु भार जो होता है वो कितना होता है, सोलह होता है। और यहाँ पे जो इसका परमाणु क्रमांक होता है वो होता है आठ। अगर आप काउंट करेंगे तो hydrogen, helium, lithium, beryllium, boron, carbon, nitrogen, oxygen यानी आठवें नंबर पर आ रहा है। तो यहाँ पे इसका ऑक्सीजन का जो परमाणु क्रमांक है वो आठ है और इसका जो परमाणु भार है वो सोलह है। लेकिन एक तत्व तो यहाँ पे दिया गया है ओ, जिसका परमाणु भार अठारह है और परमाणु क्रमांक हमें इसमें दिया नहीं है। इलेक्ट्रॉनों की संख्या क्या होगी, आपसे पूछा गया इसमें है कि इसके इलेक्ट्रॉनों की संख्या क्या होगी।
देखिए यहाँ पे साफ तौर पे आपको प्रश्न में दिया गया है कि ये दोनों एक दूसरे के समस्थानिक हैं, ये तथा ऑक्सीजन के समस्थानिकों में, यानी ये पहले ही बता रहा है प्रश्न ही कि ये एक दूसरे के समस्थानिक हैं। आपको प्रश्न को ध्यान से समझना होगा, पढ़ना होगा, क्योंकि प्रश्न में ही दिया गया है कि ये एक दूसरे के समस्थानिक हैं, तो इसमें इलेक्ट्रॉनों की संख्या क्या होगी, क्योंकि इसका जो, क्योंकि एक दूसरे के समस्थानिक है और समस्थानिक उसे कहते हैं जब दोनों के दो, दो तत्वों के परमाणु क्रमांक आपस में बराबर हों, ठीक है। तो यहाँ पर जब इसका आठ है तो इसका भी यानी आठ ही होगा, यानी समस्थानिक है तभी तो। अगर ये भी अगर सोलह हो जाता तब एक दूसरे के समभारिक होते, न कि समस्थानिक होते, ठीक है। तो उम्मीद है आपको ये क्वेश्चन समझ में आ गया होगा। यहाँ पर ए ऑप्शन लगाएंगे आप तो आपका आंसर बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न है, रदरफोर्ड का प्रकीर्णन प्रयोग किसके आकार से संबंधित है? तो रदरफोर्ड का प्रकीर्णन प्रयोग नाभिक के आकार से संबंधित है। ए ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट आंसर आंसर होगा। अभी आपके सामने मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आ चुका है। यहाँ पे मैं इस प्रश्न के लिए स्टार बना रहा हूँ, आप चाहे तो इसकी स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा। प्लांक नियतांक, इसका मान जो है प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर में भी पूछा गया है। प्लांक नियतांक का जो मान है वो कितना होता है? तो देखिए प्लांक नियतांक जो है इसका मान जो होता है वो आपको याद होना चाहिए मुजबानी, ठीक है। हालांकि अगर आपको न्यूमेरिकल बेस्ड क्वेश्चन देंगे तो उसमें आपको इसकी वैल्यू दी हुई होती है। प्लांक नियतांक जो है इसको हम एच से डिनोट करते हैं, कहीं कहीं इसकी वैल्यू तो आपको अलग अलग डिनोट करने को देखने को मिल जाएगी। इसकी जो वैल्यू होती है वो सिक्स पॉइंट सिक्स सेवन, यहाँ पर सिक्स पॉइंट सिक्स सिक्स दिया है, लेकिन यहाँ पे सिक्स पॉइंट सिक्स सिक्स या फिर सिक्स पॉइंट सिक्स सेवन भी आपको कहीं कहीं देखने को मिल सकता है। तो six point six seven into ten to the power minus के थर्टी फोर, इसका जो पावर है वो माइनस के थर्टी फोर होता है, ग्राम पर मीटर स्क्वायर पर सेकेंड, ये इसका प्लांक नियतांक का मान होता है, ठीक है। तो आपको ऑब्जेक्टिव में चार नंबर में ये प्रश्न जो है पूछा जा सकता है। बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको आप जरूर नोट कर लीजिए। अगला प्रश्न है, किसने विकिरण की ऊर्जा तथा आवृत्ति के मध्य संबंध दिया था? कौन थे जिन्होंने विकिरण ऊर्जा तथा आवृत्ति के मध्य संबंध दिया था? तो वो थे आपके प्लांक महोदय ने, ठीक है। और इन्होंने ही, इनके नाम पर ही प्लांक, इनका प्लांक नियतांक मान भी रखा गया है। अगला प्रश्न है, निम्न में से कौन सा एक्स किरणों का गुण नहीं है? तो देखिए चुंबकीय तथा विद्युत क्षेत्र में विक्षेपित हो जाते हैं, ये जो है एक्स किरणों में ये गुण नहीं पाया जाता है, यानी एक्स किरणों का गुण कौन सा नहीं है? तो चुंबकीय तथा विद्युत क्षेत्र में विक्षेपित हो जाते हैं, ये इसका गुण नहीं है। तो यहाँ पर सी ऑप्शन आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। यहाँ पर अगर बात कर लें ए, बी और डी की, तो ये सभी एक्स किरणों के गुण हैं, यानी कि विकिरण गैसों को आयनित कर देते हैं एक्स किरणें। इसके अलावा जिंक सल्फाइड के साथ प्रतिदीप्ति उत्पन्न करती हैं एक्स किरणें। तरंग दैर्ध्य पराबैंगनी किरणों से छोटी होती है, जो एक्स किरणें हैं उनकी जो तरंग दैर्ध्य होती है वो अल्ट्रावायलेट जो वेव्स होती है उनसे छोटी होती है।
अगला प्रश्न है, निम्नलिखित किरण युग्मों में से कौन सी प्रकृति में विद्युत चुंबकीय होती है? देखिए यहाँ पे आपको चार ऑप्शन दिए गए हैं। पूछा गया है कि निम्नलिखित किरणों युग्मों में से आपको दो दो किरणों के युग्म दिए गए हैं, बीटा किरणें, गामा किरणें, कैथोड किरणें, एक्स किरणें, अल्फा किरणें, बीटा किरणें, एक्स किरणें, गामा किरणें। तो इनमें से कौन सा युग्म बिल्कुल सही है जो कि प्रकृति में विद्युत चुंबकीय होती है? तो होती वो होती है आपकी एक्स किरणें एवं गामा किरणें। यहाँ ध्यान से समझिएगा, एक्स किरणें और गामा किरणें जो हैं इसको कुछ इस प्रकार से डिनोट करते हैं, ठीक है। और बीटा किरणें आपकी होती हैं अल्फा बीटा गामा, ठीक है। अल्फा ये होता है, बीटा ये होता है, गामा किरणों को कुछ वाई की इस तरह से बनाते हैं, ठीक है। तो ये आपकी तीन किरणें होती हैं और एक आपका होता है एक्स किरणें। तो एक्स किरणें तथा गामा किरणें जो हैं ये प्रकृति में विद्युत चुंबकीय होती हैं, इसको याद रखिएगा, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। हालांकि हमने थ्योरी में आपको ये सब चीज़ें समझाया हुआ है। अगला प्रश्न है, किसने इलेक्ट्रॉनों के पथ पर दीर्घवृत्तीय कक्षकों का प्रवेश कराकर बोर मॉडल को रूपांतरित किया? तो वो थे आपके सोमरफील्ड महोदय। यहाँ पर सी ऑप्शन आप लगाएंगे तो आपका आंसर बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अगला प्रश्न है, हाइड्रोजन परमाणु की बोर त्रिज्या का मान कितना होता है? देखिए ये बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और प्रीवियस ईयर में ये पूछा गया प्रश्न है। हाइड्रोजन परमाणु की बोर त्रिज्या का जो मान होता है वो zero point five two nine into ten to the power minus eight centimetre होता है। सी ऑप्शन यहाँ पे आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। अगला प्रश्न है, बोर मॉडल प्रयोग किया जाता है एच परमाणु के लिए, हीलियम प्लस आयन के लिए, लिथियम टू प्लस आयन के लिए या फिर इन सभी के लिए। तो देखिए बोर मॉडल जो है इन सभी के लिए प्रयोग किया जाता है, यानी लिथियम पर अगर दो धनायन हो तब भी इसका प्रयोग कर सकते हैं बोर मॉडल का, हीलियम पर अगर धनायन हो, ठीक है, ऋणायन नहीं होना चाहिए, धनायन हो फिर भी आप प्रयोग कर सकते हैं। हाइड्रोजन परमाणु के लिए भी आप बोर मॉडल का प्रयोग कर सकते हैं, यानी कि D option all of these इसका सही उत्तर है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका पूछा गया है कि बोर मॉडल के अनुसार पांचवें कक्षक में इलेक्ट्रॉन का कोणीय संवेग क्या होगा? बोर मॉडल के अनुसार पांचवें कक्षक में इलेक्ट्रॉन का कोणीय संवेग का मान क्या होगा? तो देखिए पांचवें कक्षक के लिए इलेक्ट्रॉन का जो कोणीय संवेग होगा वो आपका होगा 2.5 point five into h by pi. यहाँ पर सी ऑप्शन आपको दिख रहा है और ये सेम का सेम क्वेश्चन 2022 के क्वेश्चन पेपर में पूछा गया है। आप अगर क्वेश्चन पेपर देखना चाहते हैं तो चैनल पर 2022 की, 2021 की, 2023 की भी क्वेश्चन पेपर फुल सॉल्यूशन के साथ अपलोड कर दी गई है। आप उन वीडियोज़ को प्लेलिस्ट में जाकर के देख सकते हैं, सर्च कर सकते हैं। चलिए चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। यहाँ पर सी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा। हालांकि इसका जो सॉल्यूशन है, इसका जो मेथड है सॉल्व करने का, वो भी मैं आपको आगे जो न्यूमेरिकल बेस्ड क्वेश्चन आएंगे उस पर सॉल्व करा दूंगा, ठीक है। अगला प्रश्न है, हाइड्रोजन की द्वितीय बोर कक्षा में इलेक्ट्रॉन की ऊर्जा 3.4 इलेक्ट्रॉन वोल्ट है, इसकी गतिज ऊर्जा क्या होगी? बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। हाइड्रोजन की द्वितीय बोर कक्षा में इलेक्ट्रॉन की ऊर्जा जो है, इलेक्ट्रॉन की जो एनर्जी है वो 3.4 इलेक्ट्रॉन वोल्ट है, उसकी गतिज ऊर्जा क्या होगी? तो गतिज ऊर्जा जो होगी वो 3.4 इलेक्ट्रॉन वोल्ट निगेटिव में होगी। यहाँ पर ये ऑप्शन आपका सही उत्तर होगा इसका।
अगला प्रश्न है, निम्न में से कौन सा सत्य है? आपको फार्मूला यहाँ पे याद रखना चाहिए, pi equal to N H by M V R into two. यहाँ पर ए ऑप्शन जो है फार्मूला आपको दिख रहा है, ये फार्मूला बिल्कुल सही है, ठीक है। ए ऑप्शन यहाँ पे आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा। यहाँ पर एच प्लांक नियतांक है। अगला प्रश्न है, जब एक इलेक्ट्रॉन उच्च कक्षक से निम्न कक्षक में आता है तो क्या होता है? इलेक्ट्रॉन जब कोई है, जब कोई उच्च कक्षक में निम्न कक्षक में आता है उच्च कक्षक से, तो उसकी ऊर्जा जो है ना उसका उत्सर्जन होता है। क्या होता है? ऊर्जा का उत्सर्जन होता है या फिर ऊर्जा को त्याग देता है। ए ऑप्शन आपका बिल्कुल सही उत्तर होगा। दोस्तों ये सभी प्रश्न जो मैं आपको करा रहा हूँ ये सब आपने ट्वेल्थ लेवल में अपने करा होगा। निम्न में से कौन सा सिद्धांत यह नियम बताता है कि किसी कक्षक में अधिकतम इलेक्ट्रॉन कितने आ सकते हैं? तो वो बताता है आपका पाउली का अपवर्जन नियम। यहाँ पे बी ऑप्शन आपको दिख रहा होगा, ये इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही उत्तर है। देखिए अगला जो प्रश्न है इसको थोड़ा सा समझना होगा, डिस्कस करेंगे इसमें अच्छे से। देखिए निम्न में से कौन सा इलेक्ट्रॉनिक विन्यास संभव ही नहीं है? देखिए इलेक्ट्रॉनिक विन्यास लिखने का जो सही क्रम होता है आपने अपने ट्वेल्थ लेवल में पढ़ा होगा, हालांकि हम आपको बताएंगे। क्रम जो होता है वो आपका होता है one S two, two S two, two P six, three S two, three D ten, कुछ इस प्रकार से चलता है, ठीक है। अब यहाँ पे दिया गया देखिए वन एस टू, तो ये तो क्रम बिल्कुल सही है, वन एस टू एक ही दिया है ना। इसके बाद अगर one S two two S two दिया होता तो वो भी सही होता, तो ये तो बिल्कुल सही है, ये इसमें कोई गलती आपको दिख रहा है नहीं दिख रहा है। इसके बाद सेकंड में आ जाइए, वन एस टू है बिल्कुल सही है, टू एस टू है ये भी सही है, टू पी सिक्स ये भी सही है, थ्री डी टेन और उसके बाद थ्री एस टू है, तो ये तो कुछ हमको गड़बड़ लग रहा है। सी पे देख लेते हैं, one S two, two S two, two P six, three S two, ये बिल्कुल ठीक लग रहा है। इसके बाद डी पे आइए, one S two, two S two, two P six, three S one, यानी कि जो इलेक्ट्रॉनों में कक्षक भरने का क्रम होता है वो कैसे होता है? पहले कक्षक में दो इलेक्ट्रॉन, दूसरे में आठ, फिर तीसरे कक्षक में कितने होते हैं बताइए, दो आठ। अगर आठ से अधिक इलेक्ट्रॉन है तब तो वो अगले कक्षक में चले जाएंगे, लेकिन अगर कम है तो आपका आठ ही कक्षक जो है वो भरता है। तो इस प्रकार आप दिखाएंगे आप। तो यहाँ पर देखिए पहले कक्षक में दो इलेक्ट्रॉन हो गए, दूसरे कक्षक में दो और छः यानी कि आठ, यहाँ पे आप फ्लिप कर दीजिए दो आठ, यहाँ पे दस है और दो है, यानी कि यहाँ पे थ्री डी टेन नहीं होना चाहिए था, यहाँ पर आपका थ्री डी एट होना चाहिए था और यहाँ पे थ्री एस फोर हो जाता। लेकिन यहाँ पे देखिए आप देख रहे हैं इलेक्ट्रॉनिक विन्यास भरने का जो क्रम है वो गलत है। तो यहाँ पे आप जो लगाएंगे यानी कि one S two, two S two, two P six, three S two, यानी थ्री एस टू तो पहले आना चाहिए था ना, पहले थ्री एस टू आता उसके बाद थ्री डी टेन आता, लेकिन ये क्रम गलत है। पहले आपका थ्री एस टू आना चाहिए था, पहले एस कक्षक, पहले एस आर्बिटल आना चाहिए था, उसके बाद डी आर्बिटल आता, यानी कि ये क्रम तो बिल्कुल गलत है, अर्थात इसको आप कहेंगे बी ऑप्शन जो है वो हमारा संभव ही नहीं है, तो बी ऑप्शन आपका आंसर करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका क्रोमियम, जिसका कि परमाणु क्रमांक दिया गया है चौबीस होता है, इसका इलेक्ट्रॉनिक विन्यास क्या होगा? क्रोमियम जो है इसका इलेक्ट्रॉनिक विन्यास क्या होगा?
देखिए ये बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और बहुत ही वायरल क्वेश्चन है। अगर आपने ट्वेल्थ लेवल में पढ़ा होगा आपके तो ये जरूर चीज़, ये चीज़ें जरूर पढ़ी होंगी आपने, और ये क्वेश्चन भी आपने पढ़ा होगा क्योंकि आपके ट्वेल्थ लेवल का जो यूपी बोर्ड का एग्जाम कराया जाता है इसमें ये जो क्वेश्चन है ना ये प्रीवियस ईयर में कई बार रिपीट हो चुका है। देखिए यहाँ पे जो क्रम है इसका, क्योंकि चौबीस है तो one S two, two S two, two P six, three S two, three C, three P six, three D five, four S one, ये सही क्रम इसका कैसे हुआ? देखिए अगर हम इसका इलेक्ट्रॉनिक विन्यास आप बाहु के नियम से भरते हैं, ठीक है। देखिए इलेक्ट्रॉनिक विन्यास का जो होगा वो क्या होगा, पहले कक्षक में दो इलेक्ट्रॉन होंगे, फिर होंगे आठ, ठीक है, दो आठ, फिर आप भरेंगे अठारह, अठारह दो बीस, आठ आपका अट्ठाईस, यानी कि बेसी हो जाता है यहाँ पे, ठीक है। यानी अगर आप यहाँ अगर अगर कक्षक में अठारह भरते हैं तो ये आपका गलत हो जाता है। तो ऐसा आप ना करते हुए दो आठ और फिर से आठ कक्षक भरते हैं, अब इसको ऐड करेंगे तो आठ आठ सोलह सत्रह अठारह, अठारह आता है, ठीक है। अठारह के बाद अगर आप चौबीस में जो घटाएंगे तो अठारह उन्नीस बीस चार चौबीस यानी छः इलेक्ट्रॉन बचते हैं। तो आप भरते हैं दो आठ आठ और छः, यानी इसका सही क्रम जो हुआ इलेक्ट्रॉनिक विन्यास भरने का वो हुआ ये, ठीक है, यानी दो आठ आठ छः। अब अगर आप सही को सभी को जोड़ेंगे तो आपका ट्वेंटी फोर आना चाहिए। तो आप देखेंगे तो आठ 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 चौबीस आपका आ रहा है, यानी इलेक्ट्रॉनिक विन्यास बनने का सही क्रम दो आठ आठ छः होना चाहिए। अगर आप यहाँ पे देखेंगे तो वन एस टू यानी पहले कक्षक में दो इलेक्ट्रॉन हो गए, ध्यान से समझिएगा आपको अच्छे से समझ में आएगा, ठीक है। दूसरे कक्षक में आपके छः दो आठ इलेक्ट्रॉन हो गए, तीसरे कक्षक में आपके छः दो आठ इलेक्ट्रॉन हो गए। लास्ट वाला जो कक्षक बचता है, क्योंकि यहाँ पे थ्री डी टेन होना चाहिए था, यहाँ पर थ्री डी टेन होना चाहिए था, लेकिन यहाँ पे थ्री डी टेन तो दिया नहीं गया है, ठीक है। इसीलिए अगर हम पहले वाले ऑप्शन में देखेंगे तो यहाँ पर देखिए थ्री डी फोर भरा हुआ है और यहाँ पे फोर एस टू भर दिया गया है। लेकिन जो क्रोमियम है इसमें यही एक जो होता है अपवाद में आता है, ये जो एलिमेंट है इसका जो लास्ट वाला कक्षक होता है ना, इसमें केवल एक ही इलेक्ट्रॉन को फिलअप किया जाता है। हालांकि जो डी कक्षक है, डी उपकोष है, इसमें आपके पांच इलेक्ट्रॉन जो है वो आ जाते हैं। इस जो इलेक्ट्रॉनिक विन्यास इसका लगते हैं क्रोमियम का, इसका सही क्रम आपके अकॉर्डिंग तो ये होना चाहिए था one S two, two S two, two P six, three S two, three P six, यहाँ पे four S two, four S two पहले हो जाए, ठीक है, फोर एस टू, उसके बाद थ्री डी आपका सिक्स होना चाहिए था, थ्री डी फोर, ये आपका बिल्कुल सही क्रम होना चाहिए था। आपके अकॉर्डिंग ये क्वेश्चन, इसका जो है इलेक्ट्रॉनिक विन्यास ये होना चाहिए था। लेकिन क्रोमियम जो है वो अपवाद में आता है, ठीक है, और एक्सेप्शन के कारण ही इसका जो इलेक्ट्रॉनिक विन्यास है वो बिल्कुल सही जो होता है वो ये होता है, बी ऑप्शन, ठीक है। तो इसके इलेक्ट्रॉनिक विन्यास को आप बिल्कुल याद कर लीजिएगा, रट जाइएगा। अगर ये क्वेश्चन गलती से भी आ जाए तो आप इसको गलती ना कर दें, ठीक है, क्योंकि बहुत ही इंपॉर्टेंट है। बी ऑप्शन जो दिया गया आपको one S two, two S two, two P six, three S two, three P six, four S one, three D five, तो ये इसका बिल्कुल सही क्रम होता है, ठीक है।
दोस्तों ये जो 35 नंबर क्वेश्चन मैं आपको कराने वाला हूँ, इस क्वेश्चन को बिल्कुल ध्यान समझिएगा। इस पर आपके न्यूमेरिकल बेस्ड क्वेश्चन दो क्वेश्चन आपके 200% गारंटी के साथ आते ही आते हैं, ठीक है। तो आपके 4 नंबर अभी कंफर्म हो जाएंगे, इसको नोट कर लीजिएगा, मैं बता रहा हूँ। पूछा गया है कि परमाणु में एक बीटा कण उत्सर्जित होने पर क्या होता है। इस पर आपके कई सारे न्यूमेरिकल बनते हैं, जैसे कि अगर किसी परमाणु में से एक बीटा कण निकल जाता है तो क्या होता है। वहीं आपका ये क्वेश्चन ही बनता है कि अगर किसी परमाणु में से एक अल्फा कण निकल गया तब क्या होता है, या फिर एक परमाणु में से दो अल्फा कण निकल गया, एक बीटा कण निकल गया तो क्या होता है, किसी परमाणु में दो बीटा कण निकल गया तो क्या होता है। यानी कई सारे आपसे क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं, लेकिन क्वेश्चन यही रहता है कि अगर किसी परमाणु में से बीटा कण या अल्फा कण निकलने पर होता क्या है। जैसे कि एग्जाम्पल के तौर पे मान लीजिए आपका यहाँ पे कोई तत्व है, जैसे कि ऑक्सीजन है, ठीक है, ऑक्सीजन है, इसका जो परमाणु क्रमांक होता है वो 8 होता है, परमाणु भार 16 होता है। अब इसमें अगर कहा जाए कि इसमें से एक बीटा कण जो है वो निकल जा रहा है तो इसके परमाणु पर क्या प्रभाव पड़ता है, तो इसके देखिए प्रभाव ये पड़ता है, परमाणु में प्रोटॉनों की संख्या बढ़ जाती है। क्या होती है, परमाणु में प्रोटॉनों की संख्या जो है वो बढ़ जाती है। यानी कि देखिए 8 ऑक्सीजन, इसका परमाणु क्रमांक 16 था, ये आपको क्वेश्चन एग्जाम में देगा कुछ इस प्रकार, एट ओ सोलह यानी ऑक्सीजन है, आपके पास ऑक्सीजन तत्व है, अगर ऑक्सीजन में से एक बीटा कण निकल जाए, उत्सर्जित हो जाए, तो नया जो परमाणु बनेगा वो क्या होगा, तो वो बनेगा क्या, परमाणु में प्रोटॉनों की संख्या बढ़ जाती है। और आप जानते हैं प्रोटॉनों की संख्या यानी कि जेड, प्रोटॉनों की संख्या यानी जेड यानी परमाणु क्रमांक, या फिर आप कहें प्रोटॉनों की संख्या, प्रोटॉन कहें या फिर आप कहें परमाणु क्रमांक, ठीक है, या तो आप कहें परमाणु क्रमांक। तो ये तीनों एक ही चीज़ को कहा जाता है। और जब हम यहाँ पे ऑक्सीजन की बात करते हैं तो यहाँ पे 8 जो है इसका परमाणु क्रमांक है, 16 इसका परमाणु भार है। अब इसमें से अगर एक माइनस कर दें हम बीटा कण, तो आपको यहाँ पर जो अगला जो उत्पाद बनेगा वो आपका यहाँ पे नौ ओ सिक्सटीन, परमाणु भार उसका 16 ही रहेगा, परमाणु भार में उसके कोई भी चेंजेस नहीं आएंगे। ये आपका ऑक्सीजन है, ठीक है, ये आपका ऑक्सीजन है और ये आपका यहाँ पे 16 ही है, लेकिन यहाँ पे 8 की जगह पर यहाँ पे आपके परमाणु क्रमांक में एक की वृद्धि हो जाती है। अगर किसी परमाणु से एक बीटा कण निकलता है उसके परमाणु क्रमांक में एक की वृद्धि हो जाती है। वहीं अगर बीटा कण निकलता है, सॉरी अल्फा कण निकलता है तो क्या होता है, इसके बारे में हम आगे अभी डिस्कस करेंगे, ठीक है। यहाँ पर बस आपको इतना समझना है, किसी परमाणु से अगर एक बीटा कण निकल जाता है तो एक परमाणु क्रमांक में कमी हो जाती है, सॉरी वृद्धि हो जाती है, ठीक है। और वहीं अगर दो बीटा कण निकल गए तो दो की वृद्धि हो जाती है, तीन की अगर उत्सर्जित हो जाता है तो तीन की वृद्धि हो जाती है। तो ये आपको कॉन्सेप्ट याद रखना है बिल्कुल।
ये क्रम आपको जरूर याद रखना है। निम्न में से कौन सा बढ़ते द्रव्यमान के पदों में सही क्रम है? द्रव्यमान के बढ़ते हुए देखिए सबसे सबसे छोटा जो द्रव्यमान होता है वो इलेक्ट्रॉन का होता है। इलेक्ट्रॉन से बड़ा जो द्रव्यमान होता है, मास की बात करी जा रही है, तो वो प्रोटॉन का होता है। प्रोटॉन के बाद आपका हाइड्रोजन परमाणु और लास्ट में आता है आपका अल्फा कण। तो इसके क्रम को याद रखिए, कैसे याद करेंगे? देखिए यहाँ पर ई यानी इलेक्ट्रॉन हो गया, पी से प्रोटॉन हो गया, एच से आपका हाइड्रोजन हो गया और अल्फा कण यहाँ पे अल्फा बना लीजिए, यानी कुछ इस प्रकार ई पी एच अल्फा। क्या? ई पी एच अल्फा, ये आपका एक तरह से शॉर्ट ट्रिक हो जाएगा। E P H alpha, E P H alpha, ठीक है, इसको आप नोट कर लीजिए, चाहे तो स्क्रीनशॉट ले लीजिए। इसके द्रव्यमान के बढ़ता हुआ जो सही क्रम है वो आपको जीवन भर याद रहेगा। अगर आपसे पूछा जा जाता है कि द्रव्यमान के घटते क्रम को बताइए तो आप उसको उल्टा कर देंगे, यानी अल्फा एच पी ई इस प्रकार भी आप लिख पाएंगे। तो ई पी एच अल्फा ये क्रम आपको याद रखना है, इससे आपके चार अंक जो है सिक्योर हो सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस एक तत्व के ऑक्साइड का शीतलक की तरह प्रयोग किया जाता है? तो देखिए जो कार्बन है इसकी ऑक्साइड का प्रयोग करते हैं शीतलक की तरह। यहाँ पर आपका सी ऑप्शन जो है बिल्कुल सही उत्तर होगा। दोस्तों ये क्वेश्चन जो है मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और ये ग्रुप के के ग्रुप के के जो बच्चे आते हैं लेटरल ग्रुप में, उनके में भी ये क्वेश्चन कई बार प्रीवियस ईयर में पूछा गया है। नाभिकीय रिएक्टरों में ग्रेफाइट प्रयुक्त किया जाता है, किस लिए प्रयोग किया जाता है, आपसे ये पूछा गया है। देखिए नाभिकीय रिएक्टर क्या कहा गया है, देखिए आपके बिजली जो उत्पादन होते हैं वो कई तरीके से होते हैं, यानी एक आपका सौर के द्वारा आपको सौर ऊर्जा के द्वारा बिजली मिलती है। एक आपका होता है हाइड्रो पावर प्लांट, जहाँ पर जल को यानी पानी को टरबाइन पर यानी एक पंखी पर घुमा करके पानी को गिरा करके बिजली पैदा किया जाता है, ठीक है, हाइड्रो पावर प्लांट होते हैं। एक आपका होता है थर्मल पावर प्लांट, जिसमें कि कोयले को जला करके, ठीक है, उसके भाप को उसके स्टीम से जो है टरबाइन पे स्टीम को दे करके उच्च गति में उस टरबाइन को घुमा करके उसको हम बिजली पैदा कर लेते हैं, उत्पन्न कर लेते हैं, ठीक है। जैसे आपने मोटर यूज किया होगा घरों में, जो छोटे मोटर होते हैं पंखे वाले, छोटे जो छोटे छोटे आपकी गाड़ियाँ होती हैं खिलौने वाली, उसमें मोटर आपने देखा होगा। तो उस मोटर को आपने कभी देखा होगा तो वो कुछ इस प्रकार का मोटर होता है, ठीक है, इस प्रकार का मोटर होता है। जब आपने देखा होगा यहाँ पर दो इसके वायर निकले होते हैं, एक वायर ये हुआ, एक वायर ये हुआ, ये मान लीजिए पॉजिटिव हुआ, ये निगेटिव हुआ। अब अपना हाथ से कभी आपने जब इस वाले जो यहाँ पे निकला हुआ है इसकी धुरी ना, इसको अगर आपने हाथ से पकड़कर कुछ इस प्रकार घुमाया, ठीक है, तो आपने देखा यहाँ पर जो है अगर कोई आपने बल्ब लगाया हुआ है, ठीक है, ये अगर आपने कोई यहाँ पे बल्ब लगाया हुआ है तो ये बल्ब कुछ समय के लिए जलने लगती है। अगर आपने इस मोटर को घुमाया तो ये बल्ब कुछ सेकंड के लिए जल जाती है। तो आपको इससे ये पता चलता है कि अगर हम इस मोटर की इस धुरी को तेज़ी से घुमाते रहें लगातार तो हमें बिजली पैदा होती रहेगी। सेम इसी कॉन्सेप्ट पे हम यहाँ पर जो है ये इसकी धुरी जो है इस पर हम टरबाइन लगा देते हैं और ये टरबाइन को भाप द्वारा, ठीक है, या फिर पवन चक्कियों में भी इसका यूज किया जाता है, इसको घुमा करके बिजली उत्पन्न कर लेते हैं, ठीक है। तो इसी प्रकार आपका hydro power plant, thermal power plant होते हैं और सेम इसी प्रकार आपका एक होता है नाभिकीय रिएक्टरों में प्रयोग होता है, जहाँ पर हम कहते हैं न्यूक्लियर पावर प्लांट होते हैं। न्यूक्लियर पावर प्लांट में आपके यूरेनियम का प्रयोग किया जाता है। किस रूप में प्रयोग किया जाता है? यूरेनियम का प्रयोग किया जाता है आपके ईंधन के रूप में। जैसे कि आप हाइड्रो पावर प्लांट का यूज़ कर रहे हैं तो हाइड्रो पावर प्लांट में जो आपका ईंधन होता है वो पानी होता है, पानी को गिराया जाता है टरबाइन पे। वही जो थर्मल पावर प्लांट होता है उसमें कोयले को क्या करा जाता है, जलाया जाता है, यानी कोयला क्या हुआ, ईंधन हुआ। और यहाँ पे जो आपके न्यूक्लियर पावर प्लांट होते हैं इसमें यूरेनियम का, यूरेनियम 235 का परमाणु भार होता है, ठीक है, इसका प्रयोग किया जाता है। तो नाभिकीय रिएक्टर में इसके अलावा यूरेनियम के अलावा भी कई सारे जो है यूज़ किए जाते हैं तत्व। तो यहाँ पे नाभिकीय रिएक्टर में ग्रेफाइट का प्रयोग किया जाता है क्या? देखिए, जब यूरेनियम से नाभिकीय न्यूक्लियर पावर प्लांट में जब उसको विस्फोट कराया जाता है यूरेनियम का, ठीक है, तो उससे बहुत ही उच्च गति में, मतलब बहुत अधिक मात्रा में इतनी अधिक ऊर्जा निकलती है कि उसको कंट्रोल करना आवश्यक हो जाता है। क्योंकि जो आपके पावर प्लांट होते हैं बड़े-बड़े, अगर हम यूरेनियम को अगर जलाते हैं, जैसे कि अगर आप एग्जाम्पल के तौर पर ले लें तो करीब दस टन, करीब दस टन अगर आपके कोयले की बात कर लें, अगर आपके पास दस टन कोयला है ना, दस टन आपके पास कोयला है और आपके पास केवल एक किलोग्राम यूरेनियम है, केवल एक किलोग्राम यूरेनियम है, तो दोनों की जो, जिस दोनों से जो बिजली उत्पन्न होगी ना, वो दोनों बिजली एक समान उत्पन्न की जा सकती है। यानी अगर आपके पास दस, दस टन कोयला हो या फिर एक किलोग्राम केवल यूरेनियम हो, फिर भी दोनों एक दूसरे के बराबर होते हैं। इससे आप ये अनुमान लगा सकते हैं कि यूरेनियम कितना ज़्यादा खतरनाक है, कितनी ज़्यादा इसमें एनर्जी होती है। यही कारण है कि जब यूरेनियम का वहाँ पे विस्फोट कराया जाता है, ठीक है, तो उस कंडीशन में उसमें बहुत अधिक मात्रा में ऊर्जा निकलती है और उस ऊर्जा को कंट्रोल ना किया जाए तो आपके जो पावर प्लांट है ना, उसमें जो तमाम आपके उपकरण लगे हुए हैं वो डैमेज हो सकते हैं, ख़राब हो सकते हैं, ठीक है, और विस्फोट भी, बहुत बड़ा विस्फोट भी हो सकता है आपके रिएक्टर में, ठीक है। तो इसकी गति को कम किया जाता है। न्यूट्रॉनों का वेग घटाने के लिए हम नाभिकीय रिएक्टरों में ग्रेफाइट का उपयोग करते हैं। क्या करते हैं? ग्रेफाइट का प्रयोग करते हैं चल करके, क्योंकि बहुत से प्रश्न इससे बनते हैं। देखिए बहुत ही इजी क्वेश्चन है और इससे इजी क्वेश्चन आपसे एग्जाम में नहीं पूछा जा सकता है। निम्नलिखित में से कौन सा एक क्लोरीन का सही इलेक्ट्रॉनिक विन्यास है? क्लोरीन का इलेक्ट्रॉनिक विन्यास मतलब क्या हुआ? क्लोरीन का इलेक्ट्रॉनिक विन्यास मतलब हुआ क्लोरीन का परमाणु क्रमांक, ठीक है। तो अगर आपको ये पता होगा कि क्लोरीन जो है इसका परमाणु क्रमांक कितना होता है, सत्रह होता है। अगर आप काउंट करेंगे तो hydrogen, helium, lithium, barium, boron, carbon, nitrogen, oxygen, fluorine, neon, sodium, magnesium, aluminium, silicon, phosphorus, sulphur, chlorine, हाँ क्लोरीन आ गया। तो क्लोरीन आ रहा है जो कि सत्रहवें नंबर पर आ रहा है। तो जब इसका आपको पता है कि क्लोरीन जो है सत्रहवें नंबर पर आ रहा है, यानी सत्रह इसके परमाणु क्रमांक होंगे, तो इसका इलेक्ट्रॉनिक विन्यास कैसे लिखेंगे? पहले आप रखेंगे पहले कक्षक में दो इलेक्ट्रॉन, दूसरे कक्षक में आठ इलेक्ट्रॉन रखेंगे, तीसरे कक्षक में भी आप आठ इलेक्ट्रॉन रख सकते हैं, लेकिन आपके बचे कितने इलेक्ट्रॉन? आपके बचे केवल सात। दो आठ के बाद आप सात ही रखेंगे ना, आठ बचे ही नहीं, आठ कहाँ से रख देंगे?
दो आठ सात ये आपका बिल्कुल सही क्रम हो जाएगा इलेक्ट्रॉनिक विन्यास के भरने का। अब यहाँ पे अगर ऑप्शन देखेंगे आपको इलेक्ट्रॉनिक विन्यास निकालना नहीं भी आ रहा है, फिर भी देखिए आपने देख रहे हैं क्या, यहाँ पे देखिए तीन दिए गए हैं, आठ सात और दो, तो तीनों को ऐड कर दीजिए तो सात दो नौ, आठ दो दस सत्रह, यहाँ पे सत्रह आ रहा है, यहाँ पे आठ दो सत्रह ये भी आ रहा है, यहाँ पर आठ आठ सोलह सत्रह, यहाँ पे अठारह आ जा रहा है तीनों को ऐड करने पर, और यहाँ पे आठ दो दस सत्रह, यहाँ पे सत्रह यहाँ पे भी आ रहा है, यहाँ पे भी सत्रह आ रहा है, यहाँ पे सत्रह आ रहा है, यहाँ पे सत्रह आ रहा है, यानी कि सी ऑप्शन तो ऐसे ही कट जाता है, ठीक है। हालांकि ये ट्रिक का आप यहाँ पे यूज कर नहीं सकते हैं, क्यों? क्योंकि यहाँ पे इलेक्ट्रॉनिक विन्यास ही आपसे पूछा गया है, तो यहाँ पर बहुत ईजी क्वेश्चन है, बी ऑप्शन यहाँ पे आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। उम्मीद है आपको ये भी क्वेश्चन समझ में आ गया होगा। अब दोस्तों देखिए यहाँ पे क्वेश्चन पूछा गया है कि निम्नलिखित में से किस में सर्वाधिक न्यूट्रॉन होंगे। देखिए न्यूट्रॉन की संख्या ज्ञात करने के लिए आप परमाणु भार में से परमाणु क्रमांक को घटाएंगे तो आपको पता चल जाएगा। जैसे कि यहाँ पे आप देख रहे हैं, यहाँ पे ऑप्शन नंबर ए में एफ ई है, एफ ई यानी आपका आयरन फेरियम, बी ऑप्शन में दिया गया है सी यू यानी कॉपर है, सी में आपका जेड यानी जिंक है, और डी में आपका भी आपका जिंक है, लेकिन इस पर दो धनावेशित चार्ज है। अब यहाँ पे आप चेक करना चाहें तो देखिए आपको परमाणु भार में से परमाणु क्रमांक को घटाना होगा, यानी कि यहाँ पे उनसठ में से छब्बीस घटाएंगे तो आपका तैंतीस आ जाएगा। यहाँ पर आप इकसठ यानी सिक्सटी वन में से ट्वेंटी नाइन को घटाते हैं तो आपका कितना आता है, बत्तीस आता है। इकसठ में से तीस घटाते हैं तो आपका इकतीस आता है, साठ में से तीस घटाते हैं तो कितना आता है, तीस आता है। अब यहाँ पे आप देख रहे हैं तो यहाँ पे सबसे ज़्यादा जो न्यूट्रॉन की संख्या किसमें है, सर्वाधिक न्यूट्रॉन पूछे गया है ना, सबसे ज़्यादा न्यूट्रॉन संख्या आ रही है यहाँ पर तैंतीस, सबसे ज़्यादा तो यही ना है, तो यही आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, इसमें न्यूट्रॉनों की संख्या सबसे अधिक है। अब यहाँ पे एक फार्मूला यूज करिए, नोट करिएगा, क्या न्यूट्रॉनों की संख्या, न्यूट्रॉन संख्या को हम एन से लिख रहे हैं, तो एन इज इक्वल टू आपका होता है परमाणु भार, यहाँ पे परमाणु भार को हम पी से लिख रहे हैं और परमाणु क्रमांक को हम लिखते हैं जेड से, ठीक है, परमाणु क्रमांक को हम जेड से ही लिखते हैं। तो N is equal to P minus Z, इस फार्मूले को आप अभी के अभी नोट कर लीजिए, N is equal to P minus के जेड, यानी परमाणु क्रमांक या फिर न्यूट्रॉनों की संख्या बराबर पी माइनस के जेड होता है। यहाँ पर आपका ऑप्शन नंबर ए जो है बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। तो दोस्तों फाइनली हमारी आज की क्लास का ये आखिरी प्रश्न था। उम्मीद है कि आपको क्लास अच्छी लगी होगी। हर एक क्वेश्चन आपको हमने अच्छे समझाने का प्रयास किया है, तो उम्मीद है आपको हर एक क्वेश्चन क्लियर भी हो गए होंगे बहुत ही अच्छे से। क्लास अच्छी लगी हो तो क्लास को लाइक और शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें। मिलते हैं इसके नेक्स्ट क्लास में इसके नेक्स्ट चैप्टर के साथ। आपका जो केमिस्ट्री का नेक्स्ट चैप्टर है वो है आपका क्या है, चेक कर लीजिएगा, सिलेबस तो हमने आपको दे रखा है। आपका ये जो चैप्टर था वो Radioactivity था। जो नेक्स्ट चैप्टर है वो है आपका मानक इलेक्ट्रोड विभव। क्या है, मानक इलेक्ट्रोड, मानक इलेक्ट्रोड विभव, ठीक है। ये चैप्टर आपका है केमिस्ट्री का नेक्स्ट चैप्टर। तो इस चैप्टर को आप सभी पढ़ के आइएगा। कल की जो क्लास होने वाली है इसमें आपको यही से रिलेटेड क्वेश्चन जो है सॉल्व कराए जाएंगे, ठीक है। चलिए क्लास को यहीं पर एंड करते हैं। Thank you.